अब हम करेंगे जो हमारा यूनिट वन है B E G L A one thirty six का, उसका पार्ट टू करेंगे, जिसमें हम देखेंगे लिसनिंग जो कि है टॉकिंग अबाउट वन सेल्फ ठीक है, इसमें हम करेंगे जब ये इसमें आपको एक ये सुनना है, ऑडियो सुनना है, जो कि सानिया मिर्ज़ा अपने बारे में बात करती हैं जिसमें। तो I hope अगर आपको बुक्स मिली हैं तो उसके साथ शायद आपको मत मिल गया हो ऑडियो, जो ऑडियो का जो भी है वो सारा मटेरियल वो मिला हो, तो फिर आप उससे हेल्प ले सकते हो। अगर वो नहीं है आपके पास then आप रेफ़र कर सकते हो जो आंसर सेक्शन है वहाँ पे देखिए। तो पहले हम देखते हैं ये बोलता क्या है कि ये बोलता है कि जो कि वर्ल्ड की टेनिस प्लेयर है फ्रॉम हैदराबाद इंडिया, जो कि मतलब बहुत फेमस टेनिस प्लेयर है हमारी सानिया मिर्ज़ा, उनके बारे में वो एक टॉक शो में अपने बारे में बात करती हैं, तो वो हमें सुनना है और उसके बाद ये कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इनको आंसर करना है। तो ये बोलती हैं कि hi I am Sania Mirza from Hyderabad India. तो सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन देती हैं कि मैं सानिया मिर्ज़ा हूँ और मैं हैदराबाद से हूँ और मैं कब पैदा हुई हूँ, नवंबर फिफ्टीन नाइनटीन एटी सिक्स में ये पैदा हुई हैं। कौन पैदा हुई हैं? सानिया मिर्ज़ा। तो उसके बाद ये बोलती हैं कि I am a tennis player and my dream is to win the Wembley Wimbledon singles championship one day. तो ये बोलती हैं कि मैं एक टेनिस प्लेयर हूँ और मेरा सपना है कि मैं विंबलडन जो सिंगल्स चैम्पियनशिप है वो एक दिन जीतूँ। I was introduced to tennis at the age of six, but my coach refused to allow me to play when he saw me. आ, तो ये बोलती हैं कि मैं जब छः साल की थी तब मैंने स्टार्ट किया, मतलब तब मुझे पता चला कि ये ऐसी गेम है। तो मेरे जब कोच जो थे मेरे, तो उन्होंने जब मुझे देखा और उन्होंने बोला कि तुम ये गेम नहीं खेल सकते हो। When he saw my game he was quite amazed, लेकिन जब उन्होंने मेरी गेम देखी तो वो बहुत हैरान हो गए और खुश हो गए। I have reached the position at which I am today only because of my hard work and dedication and the support of all my family members. उसके बाद बोलती हैं जो आज मैं इस मुकाम पर पहुंची हूँ वो मेरे हार्ड वर्क की वजह से है और मेरी जो डेडिकेशन है, जो मैंने पूरे मन से जो इसके लिए आ, काम किया उसकी वजह से हूँ, और मेरी जो फैमिली जो है फैमिली मेम्बर्स उनके सपोर्ट की वजह सपोर्ट की वजह से मैं इधर पहुँची हूँ। फिर ये बोलती हैं कि when I decide to do something, जब मैं कुछ भी करने का डिसाइड करती हूँ तो I leave no stone unturned to stone unturned to get success in it. तो मैं कोई भी ऐसी कमी नहीं छोड़ती हूँ जिससे मुझे मैं सक्सेसफुल ना हो जाऊँ। तो मैं हर एक चीज़ करती हूँ ताकि उस जो भी चीज़ मैं कर रही हूँ उसमें सक्सेसफुल हो जाऊँ। अब क्या ये बोलती हैं कि जब फरवरी 2005 में क्या होता है कि I became the first ever Indian woman to win a W T A title by the winning the A P Tourism Hyderabad Open defeating ninth seeded Alona Bandro Banda Ren Bondarenko in the final. तो एक्चुअली इनके नाम जो होते हैं वो बहुत ही डिफ़िकल्ट होते हैं, तो इसीलिए अगर मैंने गलत प्रोनाउंस किया होगा तो उसके लिए सॉरी। और ठीक है, उसके बाद ये बोलती है कि जब तो ये पहली इंडियन वुमेन है जो कि 2005 में क्या करती हैं, डब्ल्यू टी ए जो टाइटल है वो जीत जाती हैं, जो कहाँ पे कंडक्ट किया जा गया था, Hyderabad open, A P tourism Hyderabad open में जो कि था। तो किसको इन्होंने हराया था उसमें, अलोना बोंडारेंको को। तो उसके बाद ये बोलती हैं कि open often sorry often I sit back and reflect on my strengths and weaknesses. By doing so I am able to think of the strategies to open uh, overcome my weak weak areas. तो ये बोलती हैं कि जब भी मुझे मौका मिलता है तब मैं क्या करती हूँ, मैं कहीं पे बैठती हूँ और मैं सोचती हूँ कि मेरी कमज़ोरियाँ क्या हैं और मेरी स्ट्रेंथ्स स्ट्रेंथ्स क्या हैं। तो इससे क्या होता है, मुझे ये पता चलता है कि मैं मुझे क्या क्या स्ट्रैटेजीज़ बनानी चाहिए जिससे मैं अपनी जो मेरे वीक एरियाज़ है जहाँ पे मैं कमज़ोर हूँ उनको मैं सही कर सकती हूँ। उसके बाद ये बोलती हैं कि I became the first female Indian to be seeded in a grand slam event at the two thousand six Australian Open. तो उसके बाद ये बोलती हैं कि मैं पहली इंडियन जो फर्स्ट फीमेल इंडियन थी जिनको क्या मिला, कहाँ जाने का मौका मिला, जो ग्रैंड स्लैम इवेंट जो कि 2006 में हुआ था ऑस्ट्रेलियन ओपन, या वहाँ पे मैं जा पाई थी। उसके बाद in partnership with Martina Hingis we became one of the greatest doubles teams in the women's tennis and won fourteen titles in sixteen months including three grand slam titles. तो उसके बाद ये बोलती हैं कि जब मेरा मतलब जब डबल्स में मैंने किस इन्होंने किसके साथ गेम खेली थी, जो मार्टिना हिंगिस है उनके साथ, और इन्होंने उससे क्या जीते, फोर्टीन टाइटल्स सोलह मंथ्स के अंदर इन्होंने जीते, और उसके साथ साथ तीन बड़े बड़े अवार्ड्स भी जीते, टाइटल्स जीते इन्होंने, जो कि था ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद Wimbledon and US open, ये दोनों इन्होंने जीते थे, टोटल तीन जीते थे। और forty one matches from two thousand fifteen to two thousand sixteen, उसके बाद 2015 से 16 तक मैंने 41 मैचेस जीत लिए। Besides playing tennis I enjoy good music and love to read books in my spare time. तो उसके बाद बोलती हैं कि टेनिस के बाद मतलब एक तो टेनिस में खेलती हूँ, उसके साथ साथ मैं अपने फ्री टाइम में म्यूज़िक, अच्छा म्यूज़िक सुनना पसंद करती हूँ और बुक्स की रीडिंग, नई नई बुक्स पढ़ना पसंद करती हूँ। I love non vegetarian food and don't mind having it twenty four into seven. तो ये बोलती हैं कि मुझे नॉन वेजिटेरियन यानी चिकन मीट वगैरह बहुत पसंद है और मैं ये चौबीस घंटे खा सकती हूँ अगर मुझे कोई देगा। One of the little known secrets of my life is that I always wanted to be an interior designer. तो ये बोलती हैं कि मेरा जो एक सीक्रेट सीक्रेट है लाइफ का जो कि किसी को नहीं पता है, ज़्यादा पता नहीं है लोगों को, तो वो क्या था कि मैं पहले बचपन से क्या बनना चाहती, एक interior designer. Today I think dream and live only Today I think dream and live only tennis तो लेकिन आज के दिन क्या है, मैं सिर्फ सोचती हूँ सोचती हूँ और आ, सोच के जीती हूँ किसके बारे में, टेनिस के बारे में। और I am proud to lend my face and voice to many welfare projects and enjoy being a brand ambassador. उसके बाद बोलती है मुझे बहुत फ़ख्र महसूस होता है जब मैं दूसरे जो अच्छे अच्छे काम हैं उनका फेस बनती हूँ, उनको रिप्रेजेंट करती हूँ और उनकी आवाज़ बनती हूँ और जब मैं किसी प्रोजेक्ट की ब्रांड एम्बेसडर बनती हूँ तो ये सब मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब हम क्वेश्चंस करेंगे। ये सबसे पहले है कि हुई सानिया मिर्ज़ा। सानिया मिर्ज़ा कौन है? ये एक टेनिस प्लेयर हैं जो कि इंडिया से हैं। इतना ही आपका आंसर है। उसके बाद है what are some of her achievements, यानी उन्होंने क्या क्या चीज़ें जीती हैं। तो आप लिख सकते हो कि उनकी जो फर्स्ट वो एक फर्स्ट इंडियन वुमेन है जिन्होंने डब्ल्यू टी ओ टूर्नामेंट जो दो हज़ार छः में हुआ था वो जीता था। What are three qualities of Sania that impress you. अब आपको अपने हिसाब से बताना है कि उसकी तीन तीन क्वालिटीज़ कौन सी हैं, तीन क्वालिटीज़ कौन सी हैं जो कि सानिया मिर्ज़ा की आपको अच्छी लगती हैं। तो आप लिख सकते हो वो हार्ड वर्किंग है, वो अपने काम को लेके डेडिकेटेड है और आ, उसको उनको पता है कि आ, वो अपने जो वीकनेस है और उनकी जो स्ट्रेंथ्स है उन उन पे वो काम करती है। उसके बाद है what are Sania's interest and hobbies, उनको क्या अच्छा लगता है करना। तो आप बोल सकते हो उनको म्यूज़िक पसंद है, उनको रीडिंग पसंद है और एक अच्छा खाना या नॉन वेजिटेरियन फूड उनको बहुत पसंद है। अब है आपके आ, कुछ आ, ये ब्रैकेट्स वो आपको पूरे करने। सबसे पहले Sania's coach allowed her to play when, तो जब कब उनको खेलना पसंद, मतलब उनको खेलना अलाउ किया उनके कोच ने। जब पहले उन्होंने बोला जब वो छः साल की थी उनको बोला कि आप नहीं खेल सकते हो, बट जब उनकी गेम खेली तो उन्होंने बोला कि आप खेल सकते हो। तो आप लिख सकते हो ही सॉ हर गेम, तो जब उनकी गेम खेल देखी तो फिर उनको अलाउ कर दिया। She became the first woman to win a W T A title at the age of, जब वो आ, कितने सा जब आप इसको लिख सकते हो, बोलता है कि उन्होंने जो first women W T A जो टाइटल था वो जीता तब वो कितने साल की थी, तब वो अठारह साल की थी। The secret of her the success is, तो जो उनकी सक्सेस का सीक्रेट है वो क्या है, वो हार्ड वर्क करती हैं और वो डेडिकेशन के साथ काम करती हैं, यानी डेडिकेटेड है। उसके बाद है if she had not become a tennis player she would have, अगर वो टेनिस प्लेयर नहीं होती तो वो क्या होती, वो इंटीरियर डिज़ाइनर बनती। सानियाज़ ड्रीम इज़, सानिया का क्या ड्रीम है, उनका ड्रीम है कि वो विंबलडन सिंगल्स जो टाइटल है वो जीते। अब है आपको उसके बाद है करना 1.5 जो कि स्पीकिंग, इसमें है giving a self profile. You have first listen to Sania Mirza talk about herself. अभी हमने क्या सुना, सानिया मिर्ज़ा का जो टॉक था वो मतलब जो अपने बारे में वो बात करती हैं वो सुना। Now you have to give a brief self profile to people who do not know much about you. अब आपको क्या करना है, आप, आपको अपने बारे में कुछ लिखना है, वो वाली चीज़ें लिखनी है जो कि लोगों को आपके बारे में नहीं पता है, ब्रीफ में, कम शॉर्ट में। Speak about yourself using the following hints. कुछ हिंट्स दी गई हैं, वो लेके उनकी हेल्प लेके आपको उसके बारे में लिखना है। तो you may write down what you have to speak on notepad first. तो आपको जो भी आप बोलना चाहते हो वो लिखने, बोलने से पहले आप एक नोट पैड ले लो या कोई पेपर ले लो, उस पर आप लिख लो क्या क्या बोलना चाहते हो, उसे आपको जो भी पॉइंट्स है वो भूलेंगे नहीं। तो हिंट्स क्या हैं, पहले आपको अपना नाम बताना है, एज बतानी है, डेट ऑफ बर्थ बताना है, ऐसे, ठीक है, इंट्रोडक्शन। उसके बाद आपको बताना है अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड, स्कूलिंग और कॉलेज के बारे में। उसके बाद आप बता सकते हो आपकी लाइफ में क्या विश है, क्या करना चाहते हो। उसके आप, बाद आप बता सकते हो कि कोई चीज़ जो कि आपने हासिल की है, स्पेशल अचीवमेंट, और आपने कैसे उस चीज़ को हासिल किया है वो बताना है। उसके बाद आपको अपनी पर्सनैलिटी की कुछ क्वालिटीज़ बतानी है, जो अच्छी क्वालिटीज़ जो आपको पसंद है, जो कि बाकियों में बहुत कम पाई जाती हैं, वो चीज़ें बतानी है। जैसे ऑनेस्टी हो सकती है, ट्रूथफुलनेस हो सकता है, वो सारा बता सकते हो। उसके बाद आपको बताना है अपनी हॉबीज़ और इंटरेस्ट के बारे में जो आप करते हो, और आपको कोई अपनी जो सीक्रेट विश है या आप जो करना डिज़ायर है वो आप बता सकते हो। तो ऐसा आप अपना एक प्रोफाइल लिख सकते हो। उसके बाद है ग्रामर, जिसमें हम देखेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस। तो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस इससे पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, जो कि B E G L A one thirty five था, उसमें एक यूनिट था, उसमें हम ये डिस्कस कर कर चुके हैं ऑलरेडी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो अब इसमें क्या देखेंगे हम, at the work place you need to ask questions to know about people, their qualifications, interest etcetera. तो आप जब कहीं पे काम करते हो तो अगर आपको लोगों को जानना है तो आपको उनको क्वेश्चंस पूछने पड़ेंगे रिलेटेड टू उनके क्वालिफिकेशन और इंटरेस्ट के बारे में, ठीक है। You also need to answer questions correctly when you are asked about yourself. तो इसी तरीके से अगर आपको कोई आपके बारे में पूछता है तो आप आ, पहले से ही तैयार रहें कि आप भी उनको जवाब अच्छे से दे सकें। जैसे कि किस डिपार्टमेंट में आप आप काम करते हो या कौन सा काम आप करते हो, और इसी तरीके के क्वेश्चंस। तो इन सारे क्वेश्चंस को हम क्या बोलते हैं, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, ठीक है। यानी जिसे आप पूछो आप क्या करते हो, कहाँ रहते हो, कैसे करते हो, वो सारे होते हैं व्हाट जहाँ पे लगा लगाया जाए तो उसको बोलते हैं W H questions. Another way of making questions is to reverse the word order of the subject and verb in a sentence and as can be seen from the examples given below. और दूसरे तरीके से आप कैसे क्वेश्चंस बना सकते हो, आप जो वर्ड ऑर्डर हो होगा उसमें आप जो सब्जेक्ट का वर्ड ऑर्डर है उसको आप चेंज कर सकते हो, रिवर्स कर सकते हो, और या आप जो सेंटेंस में वर्ब होगा आ, वो आप क्या कर सकते, वो चेंज कर सकते हो।
तो जैसे कि आपको कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल्स दी हैं, Bill Gates is the chairman of Microsoft corporation. तो इसी को आप उल्टा करो, is Bill Gates the chairman of Microsoft corporation, तो ये बन गया आपका सवाल। उसके बाद है Bill Gates continue to be the chairman of Microsoft micro corporation till February 2014। तो आप इसको बोल सकते हो did Bill Gates continue to be the chairman of Microsoft corporation till February 2014। तो ऐसे आप बना सकते हो क्वेश्चन, यानी रिवर्स कर दो सारे वर्ड्स को। तो उसके बाद क्या है, आप क्या कर सकते हो, another way of making a question sentence is by using do, does and did in front of the subject. आप दूसरे तरीके से कैसे बना सकते हो, अगर आप जो आपका सब्जेक्ट है उसके सामने आप क्या लगा दोगे, do, does और डिड, तो इससे भी आपका ये बन जाता है क्वेश्चन। तो do and does are used in the sentence with the simple present tense. Do और डज है ना, जब हमारा कोई सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस में होगा तो तब हम यूज़ करते हैं, और जो डिड है वो हम सिंपल पास्ट टेंस जो हुआ होता है, जो काम हो चुका होता है, उसमें तब हम डिड लगाते हैं उसके बारे में क्वेश्चन करने के लिए। तो जैसे कि है प्लांट्स ग्रो क्विकली, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, डू प्लांट्स को grow quickly, the sun rises in the east, does the sun rises in the east, यानी यहाँ पे डज लगा। उसी के तरीके से है Sandeep got up late yesterday, तो did Sandeep get up late yesterday, तो डिड यहाँ पे लगा। तो अब आपको ये एक्सप्लेन कर रहा है कि sentence one has been changed into a question by putting do before plural subject plants. तो जैसे कि हमने जो हमारा सेंटेंस वन था उसमें क्या किया, हमने जो प्लूरल था ना हमारा, जो ये प्लांट्स था उसमें उस उसको हमने पहले क्या, प्लांट से पहले क्या लगा दिया, डू, ठीक है। तो जो प्लांट्स था हमारा उससे पहले क्या सीधे क्वेश्चन क्या था, प्लांट्स ग्रो क्विकली, ये था सीधे स्टेटमेंट। तो इसको हमें हमने क्वेश्चन बनाना था, तो हमने क्या किया, हमने जो प्लांट्स था उससे पहले डू लगा लिया, ठीक है। तो वो बन गया हमारा क्वेश्चन, यानी सब्जेक्ट से पहले हमने क्या लगा लिया, डू. तो इस तरीके से there is no change in the form of the verb grow. तो जो ग्रो है ना, ग्रो क्या है, वर्ब, तो यहाँ पे हमने कोई चेंज नहीं की, ठीक है। ग्रो को इधर उधर नहीं किया, ग्रो वहीं रहा, हमने सिर्फ जो प्लांट था हमारा जो सब्जेक्ट था उसको चेंज किया, उसको आगे पीछे कर दिया बस, और हो गया सही। तो उसी तरीके से जो सेंटेंस टू है इसमें क्या है, हमने क्या किया है, question has been changed into a question by putting does before singular subject sun. तो इसमें हमने क्या किया, जो हमारा सन था ये एक सिंगल है ना, सन तो एक ही है ना, तो इसको जो ये सब्जेक्ट था इससे पहले हमने क्या लगा दिया, डज, है ना। तो ये क्या था, sun, the sun rises in the east, हमने क्या लगाया, does the sun rise in the east, तो राइज लगाया इन द ईस्ट. तो जो राइज था ना वो यहाँ पे हमारा जो वर्ब था वो चेंज हो गया, राइज से राइज हो गया। तो ये हमने जो वर्ब था उसको राइज राइज बना दिया राइजेस से, ठीक है। ऐसे आपको करना होता है ये।
We use does with he she it and all singular nouns in the subject position. तो हम जो डज है हम किसके साथ लगाते हैं, ही शी और इट के साथ, और जो भी सिंगुलर नाउन्स होते हैं ना सब्जेक्ट में उनके साथ हम लगाते हैं हमारा डज। और सेंटेंस थ्री में क्या है, has been changed into a question by putting did before the subject Sandeep. तो हमने क्या लगाया इसको, सिंपल संदीप से पहले डिड लगा लिया। The past tense form of verb got up has been changed into the simple present tense form of verb get up. तो पहले क्या था ये गॉट अप, ठीक है, तो उसको हमने गेट अप प्रेजेंट में, पास्ट से चेंज करके प्रेजेंट में ले आए उसको, ठीक है। तो हमने क्या बना दिया उसको, वो था हमारा Sandeep got up late yesterday, उसको हमने बना दिया डिड संदीप गेट अप, यानी जो वर्ब था उसको हमने चेंज किया। उसको जो हमारा वर्ब था वो पहले स्टेटमेंट में क्या था, आ, ये था हमारा पास्ट में, तो हमने इसको जब हमने इसको चेंज किया तो वो हमारा प्रेजेंट में आ गया। We use did with all singular and plural subject. तो लेकिन जो डिड है वो हम सारे सिंगुलर और जो सॉरी जो हमारे डिड है, जो डिड है ना वो हमारा जितना भी प्लूरल सब्जेक्ट्स होते हैं उनके साथ यूज़ करते हैं। तो जो हमारा डज था वो हम सिंगुलर के साथ यूज़ करते हैं। उसके बाद है एक्टिविटी फोर जिसमें write question seeking information to the answers given and answer to question asked. तो अब आपको इसको चेंज करना है कि ये क्या आंसर्स पूछ रहा है आपसे और क्या क्वेश्चंस आप पूछ सकते हो वापस में इसको, ठीक है, वैसे करना है। तो सबसे पहले है कि question who is Roger Federer, तो आप बता सकते हो ये एक टेनिस प्लेयर है। तो उसके बाद आपको आंसर दिया है कि the office timings are from nine A M to five P M, यानी ओबियस सी बात है यहाँ पे ऑफिस टाइमिंग पूछ रहे हैं ना, तो आपको वही लिखना है यहाँ पे what are the office timings, ये आपका हो जाएगा। उसके बाद जो तीसरा है उसमें आपका जो ये है, ठीक है, तो उसी तरीके से जो आ, हो गया आपका ये, ठीक है। उसके बाद है आपका mister Ajaz Adni is the manager of the sales department. तो तो इसका आपको क्वेश्चन आप करोगे who is the manager of the sales department, यानी सेल्स डिपार्टमेंट का मैनेजर कौन है। तो उसके बाद है in which department does Sunil Arora work, किस डिपार्टमेंट में है जो कि सुनील अरोरा काम करते हैं। तो यहाँ पे आपको हिंट दी है कि परचेज डिपार्टमेंट, तो आप लिख सकते हो सुनील अरोरा जो है, सुनील अरोरा वो कहाँ पे काम करते हैं, परचेज डिपार्टमेंट में। उसके बाद है she is Amiya John, तो ये आपको क्वेश्चन पूछा है ना इसे कि who is she, तो आप बोल सकते हो she is Amiya John. उसके बाद है जॉन, उसके बाद है it is on the third floor, यहाँ पर वापस क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये आंसर दे रहा है कि ये थर्ड फ्लोर पे है, तो क्वेश्चन क्या पूछा होगा, where is the director's office, आप यहाँ पे डायरेक्टर्स ऑफिस वहीं से दिया है तो आपको वही लिखना है। She is busy today, you can meet her only on Monday, तो यहाँ पे कि वो आजकल बिजी होती हैं तो आप मंडे को ही उनसे मिल सकती हो। तो यहाँ पे प्रिंसिपल है, तो आप क्वेश्चन कर सकते हो can I meet the principal today, ऐसे।
उसके बाद है Change the following sentences into questions तो आपको इनको क्वेश्चंस में चेंज करना है। जैसे कि students work very hard near the exam तो आप बोल सकते हो does students work very hard near the exam तो इसी तरीके से कुछ और आपको पूछे गए हैं तो वो आपको आंसर करने हैं। और इसके बाद है आपका सॉरी वो है आपका डू ठीक है? डू स्टूडेंट्स वर्क हार्ड तो ऐसे आप लिख सकते हो ड्यूरिंग द एग्ज़ाम या नियर द एग्ज़ाम उसके बाद है all of them played their parts very well in the dance तो आप बोल सकते हो did they play their parts very well in the dance ऐसे आपको इनको करना है, ठीक है? और क्वेश्चन मार्क फिर लगाना है। उसके बाद है राइटिंग अ प्रोफाइल इसमें क्या है एक्टिविटी फाइव में आपका है कि write about any one person in your college work place तो आपको किसी एक इंसान के बारे में जो कि आपको पसंद है या कोई भी इंसान जिसके बारे में आप लिख सकते हो, उसके बारे में आपको लिखना है। पहले बताना है वो कौन है, उसका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, वो किस डिपार्टमेंट में काम करते हैं, क्या काम करते हैं, उनका पर्सनल और प्रोफेशनल क्वालिटीज़ क्या क्या हैं, वो आ, उनको ऐसी क्या चीज़ें जो उनको बाकियों से अलग बनाती है, उनकी हॉबी क्या है, उनके फ्यूचर प्लान्स क्या है और उनकी क्या अचीवमेंट्स है। कोई भी हो सकता है, आपकी मदर हो सकती है, आपके फादर हो सकते हैं, आपके स्कूल का कोई हो सकता है, आपके कॉलेज का कोई हो सकता है, आप लिख सकते हो उसके बारे में। उसके बाद है use the notes given below to write about V Narayana Murthy is chairman Infosys India. तो इनके बारे में कुछ नोट्स दिए गए हैं, इससे भी आप हेल्प लेके लिख सकते हो। तो अगर आपको वी नारायण मूर्ति के बारे में एक मतलब लिखना है तो आप ये जो नोट्स दिए गए हैं आपको नीचे से उनकी हेल्प से आप लिख सकते हो। तो इसी के साथ जो हमारा ये टॉपिक था ये यहीं पे ख़त्म हो जाता है। Thank you.